Welcome to ShuklaStudyPoint. आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShuklaStudyPoint में। मैं शिवम शुक्ला आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करेंगे political science के पेपर वन के बारे में, BA2ndyear से संबंधित यह लेक्चर होगा। मेरे प्यारे दोस्तों यह मॉडल पेपर आपका फर्स्ट होगा, ध्यान रखेंगे यहाँ पर हैज़ फर्स्ट लिखा मतलब मॉडल पेपर वन टू थ्री पे इसी प्रकार से बहुत सारे मॉडल पेपर मैं आपको दे दूंगा और यहाँ से इन सभी की सीरीज आप जो है तैयारी अच्छे तरीके से कर सकते हैं और अच्छे तरीके से आप जो है बीए में टॉप कर सकते हैं। ओके, ध्यान रखेंगे पाश्चात्य राजनीतिक विचारों के इतिहास की रूपरेखा पेपर वन का नाम है आपके, जिसको अंग्रेजी में हम कहते हैं an outline history of western political thought. इसके बारे में चर्चा करेंगे जिसमें आपके प्लेटो, अरस्टोटल, सिसरो और उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों बहुत सारे जैसे जो है थॉमस एक्विनास हो गए, इसी प्रकार से आपके जो है मैकियावेली हो गए और उसके बाद में जो है बोबिन हो गए, मतलब उसके बाद में आपके जो है थॉमस हॉब्स हो गए, लॉक हो गए, जॉन हो गए, मतलब जो है उसके बाद में आपके जो है रूसे हो गए, उसके बाद में मेरे प्यारे दोस्तों जर्मी बेंथम हो गए, उसके अंदर जे एस मिल हो गए, हर्बर्ट स्पेंसर हो गए, कार्ल मार्क्स हो गए, टी एच ग्रीन हो गए, एच जे लास्की हो गए। इन सभी पाश्चात्य विचारों के बारे में, मतलब पाश्चात्य विचारकों के जो विचार है उन्हीं के बारे में हमको आज की वीडियो में देखना है। मेरे प्यारे दोस्तों मॉडल पेपर है या दो हज़ार इक्कीस का, लेकिन ध्यान रखेंगे दो हज़ार इक्कीस, बाईस, तेईस किसी भी परीक्षा में अगर आप बैठेंगे, चाहे जिस भी परीक्षा में जाएंगे, यहाँ से प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। ध्यान रखेंगे दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा अभी आपकी आने वाली, इसीलिए इस पर जो है दो हज़ार इक्कीस लिखा हुआ है, ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। दो हज़ार इक्कीस की परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण यह लेक्चर है। Most important questions इस वीडियो के अंतर्गत हम बात करेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। चले आगे बढ़ते हुए इसकी पीडीएफ जो होगी आपकी टेलीग्राम चैनल ShuklaStudyPoint पर आपको मिल जाएगी। मेरे प्यारे दोस्तों बात करेंगे हम ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि एग्जाम में लगातार ऐसे पूछे जा रहे हैं। सेम एग्जाम की तरह आपको यहाँ पर पेपर दिखाने का प्रयास करूंगा मेरे प्यारे दोस्तों। चलिए मैं आपको पेपर दिखाने का प्रयास करता हूँ। प्रथम प्रश्न पत्र पाश्चात्य राजनीतिक विचारों के इतिहास की क्या रूपरेखा, मतलब an outline history of western political thought के बारे में आज के वीडियो में हम चर्चा करेंगे। ओके, नेक्स्ट में हम चर्चा करेंगे तुलनात्मक सरकार के बारे में, मतलब कि जो है कंपैरेटिव गवर्नमेंट के बारे में हम जो है पेपर दो के बारे में चर्चा करते हैं। ओके, तो चलिए हम बात कर लेते हैं महत्वपूर्ण प्रश्नों पर जो कि आपकी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आपका पेपर मेरे प्यारे दोस्तों तीन खंडों में बटा हुआ होता है, खंड आ, खंड बा और खंड सा। तो खंड बा हो गया और खंड सा, तीन प्रश्न पत्रों में आपका पेपर जो होता है वह बटा हुआ होता है मेरे प्यारे दोस्तों। अब जो है खंड आ जो है यहाँ पर खंड आ से आपके कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं? खंड आ से मेरे प्यारे दोस्तों अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। कैसे? तो अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। खंड बा से कैसे पूछे जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों? तो खंड बा से आपके लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। और खंड सा से मेरे प्यारे दोस्तों अब कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं? खंड जो है आपके सा से दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। जो अति लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं इनको पचास शब्दों में आपको लिखना होता है।
और 10 प्रश्न इनको आपको करने होते हैं। इसी प्रकार से मैं बात करूँ लघु उत्तरीय प्रश्न कैसे पूछे जाते हैं। लघु उत्तरीय प्रश्नों आपके जो है 10 तो दिए होंगे, लेकिन उनमें से करना कितने होंगे मेरे प्यारे दोस्तों, उनमें से केवल आपको करना है कितने, तो केवल आपको 5 करना है। प्रत्येक प्रश्न का आपको और करके मतलब अथवा करके प्रश्न दिया होता है, यह बात ध्यान रखेंगे। ओके, अब यहाँ पर जो खंड सा बचता है इसमें दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाते हैं। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न जो होते हैं 5 एग्जाम में दिए होंगे पेपर में, लेकिन आपको केवल उनमें से कितने करने होंगे, 2 ही करने होंगे। ध्यान रखेंगे इसी प्रकार से पेपर पैटर्न होता है अधिकतर यूनिवर्सिटीज़ का, लेकिन कुछ यूनिवर्सिटीज़ में अभी मैं देख रहा हूँ ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे जाने लगे हैं। तो अब की यूनिवर्सिटी बहुत सारी हैं जिसमें कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के प्रश्न पूछे जाते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, ध्यान रखेंगे। तो ऑब्जेक्टिव टाइप के अगर आपको प्रश्नों को यहाँ पर देखना है, डील करना है, तो बड़े आसानी से इन सभी मुद्दों को, इन सभी प्रश्नों को देखेंगे, इन सभी से रिलेटेड। जैसे मान लेते हैं प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत संबंधित अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछा गया, तो कहीं ना कहीं पे आपसे अति मतलब कि उसमें पूछा जा सकता है बहुविकल्पीय में, मतलब कि ऑब्जेक्टिव में कि जो है शिक्षा सिद्धांत किसने दिया था, तो शिक्षा सिद्धांत किसने दिया था, प्लेटो ने दिया था। आपसे पूछेगा ना, नागरिकता संबंधी विचार जो है जो है किसने दिया था, तो आप बताएंगे अरस्तु ने दिया था, ऐसे आपसे पूछ लेगा। आइए बात करते हैं हम जो है खंड आ के बारे में और जानते हैं यहाँ से कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं। देखिए यहाँ पर 50 शब्दों में आपको लिखना है। प्रत्येक प्रश्न जो कि आप जो है एक प्रश्न करेंगे अगर आप जो है अति लघुत्तरीय के, तो आपको 2 नंबर मिलेंगे। देखते हैं पहला प्रश्न आपसे पूछा गया था मेरे प्यारे दोस्तों, पहला प्रश्न क्या पूछा गया था, पहला प्रश्न पूछा गया था कि प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत के महत्व पर प्रकाश डालिए। क्या प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत पर क्या डालना है आपको, महत्व पर मतलब प्रकाश डालना है मेरे प्यारे दोस्तों। यह बात ध्यान रखेंगे तो प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत पर बड़ी आसानी से हमने इससे संबंधित वीडियो बना दी है, उसको आप देख लीजिएगा लेक्चर 1 में, अर्थात लेक्चर 1 में हमने आपको विस्तार समझाया है प्लेटो का शिक्षा सिद्धांत, जिसमें हमने बताया था कि प्लेटो ने प्रारंभिक शिक्षा और उच्च शिक्षा दो प्रकार की शिक्षा पद्धतियों को बांटा है। साथ ही साथ हमने यह भी बताया था कि दार्शनिक राजा की खोज में सहायक होता है। इसी प्रकार से शिक्षा एक सामाजिक प्रक्रिया होती है, शिक्षा न्याय का साधन होता है, सभी को समान शिक्षा जो है एक प्रकार से मिलनी चाहिए। शिक्षा का उद्देश्य उत्तम नागरिक बनना होना चाहिए, शिक्षा राज्य द्वारा दी जानी चाहिए। ये सारे के सारे सिद्धांत के अंतर्गत है प्लेटो की, ये सारी चीज़ें मतलब इन्होंने बताई थी प्लेटो ने, यह बात ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों पूछा गया आपसे कि अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचारों की विवेचना कीजिए। तो अरस्तु के नागरिकता संबंधी जो विचार है उन्हीं की विवेचना करने के बारे में यहाँ से आपसे प्रश्न पूछा गया मेरे प्यारे दोस्तों। बड़े ही आसानी से आप बता सकते हैं अरस्तु के नागरिकता संबंधी विचार। अरस्तु कहते थे कि राज्य के किसी स्थान पर निवास करने से मात्र नागरिकता नहीं मिल जाती है, क्योंकि राज्य में विदेशी और लोग भी और दास लोग भी रहते हैं, इसलिए राज्य में केवल निवासता मतलब निवास के हिसाब से आपको राज्य की नागरिकता नहीं मिल जाएगी। दूसरा विचार अरस्तु ने कहते हैं मेरे प्यारे दोस्तों कि किसी पर महाभियोग चलाने का अधिकार मिलने से उसे हम राज्य का नागरिक नहीं मान सकते हैं। और भी उन्होंने तीसरा विचार बताया कि जिसके माता पिता राज्य के नागरिक नहीं हैं उसे कैसे राज्य का नागरिक माना जा सकता है। इसी प्रकार से इन्होंने और भी विचार बताया कि राज्य से निष्कासित और मताधिकार से वंचित व्यक्ति को हम राज्य का नागरिक नहीं मान सकते। ये विचार थे जो कि अरस्तु महोदय ने जो है नागरिकता से, नागरिकता के संबंध में दिए थे। नेक्स्ट प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों देखिए, मैकियावेली को उसके युग का शिशु कहा जाता है। क्या मैकियावेली को उसके युग का शिशु कहा जाता है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। मैकियावेली को उसके युग का शिशु कहा जाता है, तो क्यों कहा जाता है मेरे प्यारे दोस्तों? यही प्रश्न सीधे सीधे आपसे पूछ लिया गया। तो यह प्रश्न जो है हमने हालांकि वीडियो में अपने बताया है, उसको पढ़ लेंगे। मैकियावेली को मेरे प्यारे दोस्तों कुछ विद्वानों ने सनकी माना है, तो कुछ विद्वानों ने उसके प्रति सहानुभूति दिखाई है, तो कुछ विद्वानों ने उसे युग का शिशु कहा है। इसी प्रकार से मैक्सी महोदय हैं, मैक्सी महोदय उसे युग पुरुष मानते हैं। किसको? मैकियावेली को। और विभिन्न विद्वानों ने मैकियावेलू, मैकियावेली के तमाम सारे आधार बताए हैं कि वह शिशु कैसे है एक प्रकार से युग का। तो उसके युग के शिशु के मानने में आपको लगभग पाँच छः बातों को जानना होगा, जो कि हमने वीडियो में बता दी। हालांकि मैं आपको बताना चाहूँ तो सेबाइन के अनुसार उस समय सभी दस संस्थाएं अपने नैतिक पतन की ओर बढ़ रही थीं। ऐसे समय में मैकियावेली एक क्या था, स्वार्थहीन युग के सिद्धांतवादी विचारक के रूप में उभरा। ध्यान रखेंगे। दूसरा मुद्दा आप बता सकते हैं कि जोन्स महोदय ने कहा था मैकियावेली को पुनर्जागरण और जो है और किसने क्या फ्लोरेंस का शिशु कहा। तो जोन्स महोदय ने मैकियावेली को पुनर्जागरण और फ्लोरेंस का शिशु कहा। ऑब्जेक्टिव वालों आपसे प्रश्न पूछेगा कि किसने मैकियावेली को पुनर्जागरण का शिशु कहा है, तो जोन्स ने कहा। फ्लो-, फ्लोरेंस का शिशु किसने कहा, तो जोन्स ने कहा। अपने धर्म को राजनीति से अलग करके एक नए युग की शुरुआत की किसने, तो इन्होंने करी है किसने, मैकियावेली ने। यह बात ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट आप और बता सकते हैं कि मैकियावेली ने अपनी पुस्तक, इनकी एक पुस्तक है प्रिंस, उस पुस्तक में शासक को निरंकुश बताया इन्होंने, अत्याचारी, विश्वासघाती, कपटी एवं बहरूपिया बताया है। ध्यान रखेंगे तो मैकियावेली ने। आपसे पूछेगा कि प्रिंस पुस्तक किसकी है, तो मैकियावेली की है। आपसे पूछेगा किसने अपनी पुस्तक में जो है राजा को निरंकुश बताया है, तो मैकियावेली ने। किसने अत्याचारी बताया राजा को, तो मैकियावेली ने। विश्वासघाती, कपटी, बहुरूपिया किसने बताया, मैकियावेली ने। ऐसे आपसे प्रश्न पूछेगा। अगर आपसे प्रश्न पूछे मेरे प्यारे दोस्तों और भी मैकियावेली, तो मैकियावेली को कोई बहुत सारे लोग वासना का शिशु भी कहते हैं। तो आपसे पूछेगा कि वासना का शिशु किसे कहा था, ऑब्जेक्टिव वालों, वासना का शिशु किसे कहा जाता है, तो वासना का शिशु भी किसको, किसको कहा जाता है, मैकियावेली को ही कहा जाता है। ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। आपसे और भी पूछ सकता है कि उसने राष्ट्रीय भावना को प्रेरित किया किसने, मैकियावेली ने, इसीलिए इसको क्या कहा जाता था, राष्ट्रीयता का शिशु, तो इसको राष्ट्रीयता का शिशु भी कहा जाता था। तो कहीं ना कहीं पे हर एक जगह पर हर एक जो है आपको मुद्दे पर इसको देखने को मिलेगा कि मैकियावेली हर एक मुद्दे में हस्तक्षेप करते थे और हर एक मुद्दे में कहीं तो इनको युग का मतलब कि इनको कहाँ का, इनको मेरे प्यारे दोस्तों फ्लोरेंस का शिशु कहा गया और जोन्स ने ही बताया कि पुनर्जागरण के शिशु हैं। किसी ने बताया एक नए युग की इन्होंने शुरुआत करी है। राजा के बारे में इन्होंने निरंकुश, अत्याचारी, विश्वासघाती, कपटी, बहरूपिया राजा को बताया अपनी प्रिंस नामक पुस्तक में।
मैकियावेली को किसी ने वासना की शिशु कहा मेरे प्यारे दोस्तों, ध्यान रखें इसी सभी बातों को अगर हम देखें और साथ ही साथ इनको राष्ट्रीयता का भी शिशु लोगों ने कहा। इस प्रकार से सभी मुद्दों को अगर हम पढ़ें तो मेरे प्यारे दोस्तों यह सामने आती है कि यह जो मैकियावेली जो था वह अपने युग का क्या था, अपने युग का शिशु था। ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगले मुद्दे को हम समझने का प्रयास करते हैं। अगला प्रश्न आपसे मेरे प्यारे दोस्तों जो है आपका चौथा नंबर की हाब्स की प्राकृतिक अवस्था का वर्णन कीजिए। हाब्स, जॉन लॉक और रूसो, ये सारे के सारे ऐसे व्यक्ति जिन्होंने सामाजिक समझौते के सिद्धांत में जो है महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सामाजिक समझौता जो था वह राज्य की उत्पत्ति से संबंधित है। मेरे प्यारे दोस्तों पूछा गया कि हाब्स की प्राकृतिक अवस्था, तो हाब्स ने प्राकृतिक अवस्था को क्या माना है, अराजक माना है और साथ ही साथ मानव में उचित और अनुचित के निर्धारण करने की कोई क्षमता नहीं थी। हाब्स की प्राकृतिक अवस्था में प्रत्येक शक्तिशाली मनुष्य अपने से निर्बल व्यक्ति की संपत्ति को क्या करता था, हड़पने का प्रयास करता था। इस प्रकार समाज में क्या होता था, एक प्रकार से डर या भय का माहौल हमेशा बना रहता था। ऐसे डर के माहौल में अराजकता पूर्ण रूप से व्याप्त थी समाज में। इस अराजकता से बचने के लिए लोग ब्रह्मा के पास गए, जिसमें घोषणा की गई कि हम अपने सभी अधिकार अमुक व्यक्ति को या फिर इस व्यक्ति को फला व्यक्ति को देते हैं, समर्पित करते हैं। आज से यह व्यक्ति हमको जो है हमारे ऊपर शासन करेगा, राज्य करेगा, हमारी जो है विवादों को देखेगा। लेकिन तुम भी ऐसा करो, मतलब बताया था कि राज्य राजा ऐसा हो जो कि क्या करे, एक प्रकार से लोग जो है राजा एक प्रकार से कहीं ना कहीं पूर्ण वर्चस्व ना हो उसका, पूर्ण रूप से हमको दबा ही ना दे। तो ब्रह्मा ने इस धरती पर एक प्रकार से किसको बनाया, मनु को राजा बना करके भेजा। अतः मनु जो है प्रथम राजा थे। आपसे पूछेगा कि पृथ्वी पर पहले राजा कौन थे, तो पहले राजा कौन थे मेरे प्यारे दोस्तों, मनु थे। यह कथन किसका है, या मतलब कि यह कथन पूछा नहीं जाएगा, यह बात किसने बताई है, यह बात किसके सिद्धांत में पता चलती है, तो हॉब्स ने प्राकृतिक अवस्था को बताया है। मेरे प्यारे दोस्तों सामाजिक समझौते का सिद्धांत दिया गया। उस सामाजिक समझौते के सिद्धांत में कहीं ना कहीं पे जो ये हॉब्स महोदय थे, इन हॉब्स महोदय की जो सारी बातें थी मेरे प्यारे दोस्तों, हॉब्स महोदय ने बताया कि एक प्राकृतिक अवस्था से, मतलब कि राज्य जब नहीं बना था, मतलब एक प्रकार से राज्य नहीं बना था, उसके पहले एक अवस्था थी, उस अवस्था में लोग कैसे रहते थे उसी को प्राकृतिक अवस्था कहा जाता है। तो हॉब्स ने कुछ और बताया है, लॉक ने कुछ और बताया है, रूसो ने कुछ और बताया है, इसी प्रकार से विभिन्न विद्वानों ने बताया। तो ऐसे आपसे प्रश्न पूछता रहता है एग्जाम में। अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है आपका मेरे प्यारे दोस्तों पांचवा नंबर प्रश्न देखिए, लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कीजिए। आपसे पूछ रहा है कि लॉक के मानव स्वभाव का वर्णन कीजिए मेरे प्यारे दोस्तों। तो आपको लेक्चर तीन के अंतर्गत यह वीडियो हमने बना दी है, लॉक के मानव संबंधी विचार क्या होते हैं, प्लेटो का न्याय सिद्धांत क्या है, ये सारे के सारे जो है वीडियो आपके जो है लेक्चर तीन में मिल जाएंगे मेरे प्यारे दोस्तों। साथ ही साथ लॉक को अठारहवीं शताब्दी का अग्रदूत क्यों कहा जाता है, ये सारे मुद्दे आपको मिल जाएंगे। हालांकि अगर मैं बताना चाहूँ तो लॉक के मानव स्वभाव के बारे में लॉक ने बना बताया कि लॉक जो लॉक ने बताया कि जो मानव था प्राकृतिक अवस्था में कैसा था, मनुष्य जो था स्वार्थी था, झगड़ालू एवं अहंकारी बिल्कुल भी नहीं था, ध्यान रखेंगे। तो मनुष्य जो है एक प्रकार से ना तो स्वार्थी था, लॉक में ना ही अहंकारी था ना ही झगड़ालू था। लेकिन जो हॉब्स की प्राकृतिक अवस्था का मानव था वह कैसा था? वह झगड़ालू था, वह एक प्रकार से स्वार्थी था, वह लोगों के उन लोगों में क्या था, अहंकार की भावना थी। लेकिन लॉक के मानव में ऐसा नहीं था। ध्यान रखेंगे, इसमें मानव जो था, लॉक का मानव उचित और अनुचित का निर्धारण कर लेता था, उसके अंदर यह क्षमता थी। मनुष्य जो था न्याय एवं विवेक के अनुसार कार्य कर सकता था, इसके मतलब इनके अनुसार, लॉक के अनुसार उसमें सहानुभूति, प्रेम, दया इत्यादि जो गुण थे वह विद्यमान थे। यहाँ पर ध्यान रखेंगे। ओके, तो लॉक जो है यह मानते हैं कि मनुष्य सदैव अपने कर्तव्य पालन नहीं करते हैं, वे अवसर मतलब अक्सर सही नहीं बोलते, परंतु उन्हें जो है यह मालूम है कि सत्य बोलना चाहिए। मनुष्य इसके मतलब कि युग का जो मनुष्य था उसको पता था कि हाँ सत्य बोलना चाहिए, लेकिन वह हमेशा तब भी सत्य नहीं बोलता था। जैसे आज आपको पता है कि सत्य बोलना चाहिए, सत्य बोलना एक नैतिक धारणा है, नैतिक चीज़ है, लेकिन आप क्या सत्य बोलते हैं? कहीं कहीं पर ऐसा होता है कि सत्य बोलना ही पड़ता है। तो ये बातें जो है कहीं ना कहीं पे ऐसे मानव थे, लाख के मानव जो कि प्राकृतिक अवस्था के थे, जब राज्य नहीं बना था उससे पहले की बात की जा रही थी। तो ऐसे आप पचास शब्दों में बड़े आसानी से बता सकते हैं। नेक्स्ट पर देखिए, रूसो के अनुसार समान इच्छा का वर्णन कीजिए। तो रूसो के अनुसार समान इच्छा का वर्णन कीजिए पूछा गया आपसे प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न ये सारे के सारे हैं एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपके। ओके, इन सभी प्रश्नों को आपको याद कर लेना मेरे प्यारे दोस्तों। क्या प्रश्न पूछा गया? प्रश्न पूछा गया मेरे प्यारे दोस्तों, प्रश्न पूछा गया आपसे कि जो है रूसो के अनुसार समान इच्छा का वर्णन कीजिए। समान इच्छा का जो रूसो का वर्णन है इसके संबंधित वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध है, ध्यान रखेंगे। तो इसको आप लोग बड़े ही आसानी से देख सकते हैं और बड़े ही आसानी से सारी बातों को समझ सकते हैं। उसमें हमने विस्तार से उसमें जो है आपको बाकायदा से लिखा हुआ सारी चीज़ें मिल जाएंगी, तो उसमें आपको सारे तरीके से सही तरीके से सारी बातें समझ में आ जाएंगी। ओके, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ा जाए। चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आगे बढ़ते हैं और इन प्रश्नों को हम समझने का प्रयास करते हैं। तो सारे के सारे प्रश्न आपको हमने बंदे में बता दिए हैं, लेकिन अगर यहाँ पर मैं बताना चाहूँ आपको तो देख लीजिए, मतलब समान इच्छा का सिद्धांत जो रूसो का था समझ लीजिए। रूसो जो थे, थे मेरे प्यारे दोस्तों, रूसो के राजदर्शन की सबसे महत्वपूर्ण देन थी वह थी समान इच्छा आपकी। क्या थी? तो रूसो के राजदर्शन की जो सबसे एक प्रकार से समान इच्छा थी वह क्या थी? वह मेरे प्यारे दोस्तों सॉरी महत्वपूर्ण जो देन है हमको, हम लोगों को, वह समान इच्छा ही है। और समान इच्छा से संबंधित एक धारणा दी थी, वही धारणा है रूसो ने यह चीज़ें बताई है। ओके, प्रत्येक व्यक्ति की दो इच्छाएं होती हैं, यथार्थ इच्छा और समान इच्छा। तो दो इच्छाएं होती हैं रूसो के अनुसार समान इच्छा में। एक तो मेरे प्यारे दोस्तों कैसी इच्छा, एक होती है यथार्थ इच्छा। क्या होती है? यथार्थ इच्छा होती है एक, और दूसरी क्या होती है? समान इच्छा होती है। तो पहली यथार्थ इच्छा होती है, दूसरी क्या होती है? समान इच्छा। ध्यान रखिए इतनी बात। तो यथार्थ इच्छा जो होती है संकीर्ण और क्या होती है? अस्थायी होती है, मतलब थोड़ी पतली होती है, और साथ ही साथ यह क्या होती है? स्वार्थी होती है। क्या होती है? स्वार्थी होती है मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, हाँ तो मैं बता रहा था यहाँ पर आप लोगों को मेरे प्यारे दोस्तों, मैं बता रहा था आपको कि जो यहाँ पर जो यथार्थ इच्छा होती है और जो समान इच्छा होती है, तो मेरे प्यारे दोस्तों दो इच्छाएँ होती हैं कि इसके अनुसार रूसो के अनुसार समान इच्छा के दो भेद इन्होंने बताए, एक यथार्थ इच्छा और एक समान इच्छा। तो यथार्थ इच्छा क्या होती है, एक संकीर्ण मतलब पतली होती है, स्वार्थी होती है, या खुद के लिए सोची जाती है, कम लोगों के लिए, मतलब अपने परिवार के लिए या फिर अपने लोगों के लिए सोची जाती है। लेकिन इसके ठीक विपरीत जो आदर्श इच्छा होती है वह इच्छा होती है जो विवेक, जो ज्ञान और जो सामाजिक हित पर क्या होती है, आधारित होती है। तो एक प्रकार से जो आपकी यथार्थ इच्छा होती है या खुद के ऊपर आधारित होती है, लेकिन जो समान इच्छा होती है या फिर जिसी को हम आदर्श इच्छा कहते हैं, जो सभी लोग अपनाते हैं, उसमें विवेक, ज्ञान और सामाजिक हित पर वह आधारित होती है। या और साथ ही साथ यह क्या होती है, अस्थायी इच्छा होती है। रूसो ने इसी को क्या कहा, समान इच्छा के नाम से बताया है। यह सबके भले के लिए होती है, साथ ही साथ जो है सभी लोग इसको अपनाते हैं और समस्त आदर्श इच्छाओं का क्या होता है, समान इच्छा निचोड़ होती है। आगे बढ़ते हैं, तो ये थी सामान्य जो है रूसो की समान इच्छा का सिद्धांत। ओके, आगे देखते हैं अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों दिया हुआ है। अगला प्रश्न आपके देखिए यहाँ पर, अगला प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आप। अगला प्रश्न है आपका जो है अगला कि जे एस मिल के उपयोगितावाद का वर्णन कीजिए। तो जे एस मिल के उपयोगितावाद का वर्णन आपको करना है, बड़े ही आसानी से, बड़ी सटीकता से आपको इसको बता देना है कि जे एस मिल जो महोदय थे, जे एस मिल जो महोदय थे उनके संबंधित जो उपयोगितावाद है वह क्या था, इससे संबंधित वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध है। लगभग जो है चौथे लेक्चर में आपको यह देखने को मिल जाएगा। लेक्चर आपके one two three four five पाँच लेक्चर अपलोड है जो कि आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, उसमें सारे के सारे प्रश्नों के उत्तर आपको मिल जाएंगे मेरे प्यारे दोस्तों। ओके, तो उसमें हमने आपको विस्तार से समझाया है, लेकिन यहाँ पर भी थोड़ा सा समझ लीजिए आप, आप जी एस मिल का जो उपयोगितावाद सिद्धांत था, उपयोगितावाद अधिकतम व्यक्तियों के लिए अधिकतम सुख पर आधारित होता है मेरे प्यारे दोस्तों। मिल जो थे यानी जे एस मिल जो थे अधिकतम सुख के सिद्धांत को क्या कहते हैं, नैतिकता का आधार मानते हैं। और साथ ही साथ जो जे एस मिल मानते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति जो होता है, प्रत्येक मेरे प्यारे दोस्तों प्रत्येक कार्य या फिर प्रत्येक जो है प्रत्येक जो काम होता है या कार्य होता है उसी अनुपात में सही होता है जिसमें वह क्या करता हो, सुख की अनुभूति करता हो। क्या करता हो, जिसमें वह सुख की अनुभूति करता हो मेरे प्यारे दोस्तों, या फिर सुख में वृद्धि करता हो। और जो भी कार्य सुख के लिए विपरीत होते हैं, मतलब सुख के विपरीत जो कार्य होते हैं वह गलत होते हैं। सुख का अर्थ होता है मेरे प्यारे दोस्तों आनंद की प्राप्ति, एवं दुख का अर्थ होता है क्या, दुख का अभाव जो होता है, मतलब कि सुख का अर्थ होता है आनंद की प्राप्ति और दुख की कमी मतलब दुख का अभाव, तथा दुख का अर्थ होता है पीड़ा या आनंद का क्या कमी। ठीक, ध्यान रखेंगे। तो इन विचारों के कारण बेंथम जो है, बेंथम का पक्का शिष्य माना जाता है कौन, जे एस मिल। तो जे एस मिल कौन थे, बेंथम के शिष्य थे। आपसे एग्जाम में प्रश्न पूछे कि बेंथम के शिष्य कौन थे, तो जे एस मिल थे मेरे प्यारे दोस्तों बेंथम के शिष्य। यह बात भी ध्यान रखेंगे।
आगे बढ़ते हैं। जे एस मिल ने और भी बताया इसके आगे कि सभी व्यक्ति जीवन में अधिकतम सुख प्राप्त करना चाहते हैं। इस प्रकार जो है मिल ने बेंथम के जो सुखवाद है, अब बेंथम जो है उनका जो सुखवाद जो विचारधारा है या किसकी है, यह मेरे प्यारे दोस्तों बेंथम की है। और इसी बेंथम जो बेंथम की जो विचारधारा है इसी पर आधारित है क्या, इसी पर आधारित है आपका उपयोगितावाद किसका, जे एस मिल का। तो जे एस मिल का जो उपयोगितावाद है मेरे प्यारे दोस्तों वह किस पर आधारित है, वह बेंथम के सुखवाद पर आधारित है। यह बात आप ध्यान रखेंगे। तो आपसे एग्जाम में पूछेगा कि जो है सुखवाद की विचारधारा किसकी है, तो सुखवाद की विचारधारा किसकी है, बेंथम की है। अगर आपसे पूछे कि जे एस मिल जो है के द्वारा कौन सी विचारधारा दी गई, तो उपयोगिता मतलब उपयोगितावाद पूछेगा किसका विचारधारा है, तो जे एस मिल की है। आपसे पूछेगा कि जो है बेंथम के शिष्य कौन है, तो जे एस मिल या फिर जे एस मिल किसके शिष्य हैं, तो बेंथम के शिष्य हैं। ये सारी की सारी बातें आपको पता होनी चाहिए। आपसे ऑब्जेक्टिव में ऑब्जेक्टिव वालों आपसे ऐसे प्रश्न पूछेगा। ओके, मैं आप लोगों को लिखित वालों को तो बता ही रहा हूँ। ओके, तो किसी भी यूनिवर्सिटी से संबंध रखते हो उसमें हाफ्स, लाक, रूसो ये सब बोंदा वगैरह आपको मिले तो समझ लीजिए आपका सारा का सारा यहीं से फंसेगा। अब कोई ये मत कहना कि ये हमारे पेपर दो में पेपर एक में है, ऐसा बिल्कुल ध्यान रखें। पेपर दो में भी है तो भी यही से प्रश्न आएंगे, पेपर वन में है तो भी यहीं से प्रश्न आएंगे। आप चाहे जहां से भी आप पढ़ रहे हो, किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आपको यही पढ़ना है। ध्यान रखेंगे इतनी बात। ओके, ध्यान रखेंगे। चलें आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, तो बेंथम के सुखवाद को उन्होंने स्वीकार किया है। बेंथम के समान जे एस मिल ने भी व्यक्ति के ध्येय को सुख की प्राप्ति और दुख की जो है खात्मा माना, फिर दुख की निवृत्ति माना, ध्यान रखेंगे। परंतु आगे चल करके उपयोगितावाद में जो है जो है परिवर्तन हो जाता है, जो कि एक प्रकार से सुखवाद से भिन्न है। ओके, आगे देखते हैं। तो यहाँ पर आप ऐसे उपयोगितावाद के बारे में बता सकते हैं, चाहे ऑब्जेक्टिव पूछे, चाहे जो है सब्जेक्टिव पूछे, मतलब ऑब्जेक्टिव पूछे, चाहे अति लघु उत्तरीय पूछे, चाहे आपका जो है लघु उत्तरीय पूछे, चाहे दीर्घ उत्तरीय पूछे, बड़े आसानी से आप समझा सकते हैं उसको। ठीक, कुछ बना करके लिख दीजिएगा। आगे देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न आपको दिया हुआ है, यहाँ पर पूछा जा रहा है आपसे कि राज्य का आधार शक्ति नहीं है, क्या है? ग्रीन के मतलब राज्य राज्य का आधार क्या नहीं है, शक्ति नहीं है। यह कथन जो है ग्रीन का है और ग्रीन के इस कथन की विवेचना आपको करनी है पचास शब्दों में। तो आपसे प्रश्न पूछा गया है मेरे प्यारे दोस्तों, प्रश्न पूछा गया है कि राज्य का आधार क्या नहीं है, तो राज्य का आधार शक्ति नहीं है, यह कथन है मेरे प्यारे दोस्तों। इस कथन की आपको विवेचना करनी है। इस कथन से संबंधित वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध है मेरे प्यारे दोस्तों, उसको आप लोग देख लीजिएगा। बड़ा ही जो है बड़े ही जो है समन्वय रूप से हमने इसको इस कथन की पुष्टि करी है, उसमें हमने आपको समझा दिया है। ओके, तो ध्यान रखेंगे आप लोग, सभी लोगों को मेरे प्यारे दोस्तों इस वीडियो को जा करके आपको देख लेना है। उसमें हमने आपको बता दिया कि राज्य का आधार जो है शक्ति नहीं होती है, इच्छा होती है। यह बात ग्रीन ने कही थी और इसका मूल्यांकन भी हमने करा है उसमें वीडियो में, तो आप देख लेंगे उस, ठीक है। लेक्चर वन, लेक्चर टू और लेक्चर थ्री, इसी प्रकार से फोर, फाइव, इससे संबंधित वीडियो आपको जो है आपके चैनल पर मिल जाएगा। ओके, चले आगे बढ़ते हैं और ये प्रश्नों को देख लेते हैं, क्योंकि अभी मैं जो है वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, सारी बातों को बताने का प्रयास करेंगे और बहुत सारे प्रश्न अभी भी आपको दिखाने हैं, तो फटाफट से आप लोग अपने प्रश्नों को देख लीजिए। ओके, आगे देखते हैं मेरे प्यारे दोस्त, अगला प्रश्न है आपका कि कार्ल मार्क्स के वर्ग संघर्ष की जो विचारधारा या सिद्धांत है उस पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, टिप्पणी लिखिए। तो वर्ग संघर्ष की विचारधारा किसने दी थी? कार्ल मार्क्स ने दी, ध्यान रखें किसने दी थी? कार्ल मार्क्स ने दी थी। आपसे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, चाहे सोशियोलॉजी हो, चाहे political science हो या फिर हिस्ट्री हो, कोई भी प्रश्न हो, मतलब कोई भी विषय हो, उसमें कार्ल मार्क्स का या सिद्धांत से रिलेटेड प्रश्न एक प्रश्न लगातार एग्जाम में पूछा जाता है कि वर्ग सिद्धांत मतलब वर्ग संघर्ष की जो विचारधारा है वह किसने दी है। तो वर्ग संघर्ष की जो विचारधारा है कार्ल मार्क्स ने दी है मेरे प्यारे दोस्तों। इसमें इन कार्ल मार्क्स में दो वर्ग होते थे, एक तो होता था पूंजीपति वर्ग और एक होता था सर्वहारा वर्ग। अब पूंजीपति वर्ग मतलब अमीर वर्ग होते थे ये, और जो सर्वहारा वर्ग होते थे वह गरीब वर्ग होते थे। अब इन्हीं जो अमीर होते थे ये फैक्ट्री के मालिक होते थे, तो कहीं ना कहीं पे ये मालिकों का मतलब होता था, फैक्ट्री के मालिकों का सारी चीज़ें होती थी। और इसमें क्या होता था गरीबों वाले में मेरे प्यारे दोस्तों, तो गरीबों में आपका जो मजदूर होते थे तो इसी को इसको मजदूर वर्ग कहा जाता है। तो कहीं ना कहीं पे ये सारे के सारे जो विचारधाराएँ किसने दी है या विचारधारा, जब भी वर्ग संघर्ष की बात करें तो आप सीधे सीधे एक मुद्दे को लगाएंगे जो उसका नाम है, एक व्यक्ति के नाम के बारे में बता उसका नाम है कार्ल मार्क्स, ध्यान रखेंगे। अगला है मेरे प्यारे दोस्तों दसवां नंबर प्रश्न आप देखिएगा यहाँ पर, लास्की, लास्की महोदय के बहुलवाद पर क्या करना है आपको, टिप्पणी करना है। क्या करना है? टिप्पणी करना। तो लास्की के बहुलवाद पर आपको सिंपली क्या करना है, टिप्पणी करना है। ओके, ध्यान रखेंगे टिप्पणी करना है किसके, लास्की के बहुलवाद पर। ओके, इससे संबंधित भी वीडियो आपके चैनल पर उपलब्ध है, उसको आप बड़ी आसानी से देख करके लास्की का जो आपका जो है बहुलवाद सिद्धांत है इसके बारे में बता सकते हैं। आपसे प्रश्न पूछे बहुलवाद का सिद्धांत किसका है, तो बहुलवाद का सिद्धांत किसका है, लास्की महोदय का है। ओके, यह बात ध्यान रखेंगे। ओके, चलिए मेरे प्यारे दोस्तों आगे देखते हैं। वैसे अगर मैं बात करूँ लास्की के बहुलवाद के बारे में, आपसे पूछे द्वंद्वात्मक पद्धति जो है किसकी है, तो हीगल की है द्वंद्वात्मक पद्धति, ध्यान रखेंगे। अतिरिक्त मूल्य का सिद्धांत किसका है, कार्ल मार्क्स का है। यह सारे के सारी बातों को आप ध्यान रखेंगे मेरे प्यारे दोस्तों। उपयोगितावाद किसका है, जे एस मिल का है, ध्यान रखेंगे। स्वतंत्रता एवं समानता पर लास्की ने भी अपने विचार दिए हैं। व्यक्तिगत स्वतंत्रता, राजनीतिक स्वतंत्रता और आर्थिक स्वतंत्रता, तीन प्रकार की स्वतंत्रता लास्की महोदय ने बताई है। लास्की महोदय ने का बहुलवाद भी है। बहुलवाद में इन्होंने बताया मेरे प्यारे दोस्तों कि प्रत्येक समाज में रीति रिवाज होते हैं जिसकी हम अनदेखी नहीं कर सकते, यह है बहुलवाद। दूसरा इन्होंने बताया मेरे प्यारे दोस्तों इसमें कि अपने दायित्व का निर्वहन मनुष्य के द्वारा किया जाना चाहिए, ओके, खुद के द्वारा। और तीसरा इन्होंने बताया कि अपनी निष्ठा की मांग करने से पहले राज्य को अपनी सत्ता तथा औचित्य सिद्ध करना पड़ेगा या फिर करना चाहिए, ये तीसरा मुद्दा उन्होंने बताया। चौथा मुद्दा लास्की महोदय ने बताया बहुलवाद को परिभाषित करते हुए कि शक्ति का लोकतंत्रीकरण क्या होता है, आवश्यक होता है। मतलब कि शक्ति का लोकतंत्रीकरण का मतलब होता है जैसे कि जो सत्ता होती है, जो सरकार होती है, वह हमेशा के लिए नहीं बनी रहे, उसमें जनता का मतलब जनता का रोल अधिक मात्रा में होना चाहिए। मतलब जैसे अब्राहम लिंकन ने कहा था कि जो है जो है लोकतंत्र एक प्रकार से क्या है, जनता का, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन होता है। तो कहीं ना कहीं पे इस बात की पुष्टि यहाँ पर आप देख सकते हैं। लोकतंत्र का मतलब मतलब जो है एक प्रकार से जो शक्ति होती है या सत्ता होनी चाहिए, वह लोकतंत्रीकरण उसमें होना चाहिए, मतलब कि लोकतंत्र होना चाहिए। अब लोकतंत्र होगा तो उसमें चुनाव होगा हर वर्ष, यह बात भी ध्यान रखेंगे। आगे बढ़ते हैं और भी जो है खंडबा की ओर हम बढ़ते हैं। खंडबा समझते हैं क्या है खंडबा आपका मेरे प्यारे दोस्तों। यहाँ पर देखिए खंडबा से आपके भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न पूछे जाएंगे। नोट सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न का उत्तर लगभग पाँच दो सौ शब्दों में होना चाहिए। प्रत्येक प्रश्न के लिए दस अंक निर्धारित है, मतलब दस अंक मिलेंगे अगर आप एक प्रश्न करेंगे। देखिए प्लेटो के साम्यवाद सिद्धांत की व्याख्या करनी है आपको। अगर यह प्रश्न करते हैं तो दस नंबर मिल जाएगा। अगर यह प्रश्न मेरे प्यारे दोस्तों नहीं पता है तो यह प्रश्न जो अथवा करके आपको नीचे दिया है कि प्लेटो का आदर्श राज्य की विवेचना कीजिए, मतलब प्लेटो के आदर्श राज्य की मतलब की क्या कहिए विवेचना, जो प्लेटो ने माना था कि एक राज्य कैसा होना चाहिए, तो इसके आधार पर आपको बता देना कि प्लेटो का राज्य कैसा होता था या फिर कैसा होना चाहिए, तो इसके बारे में आपको बताना है। तो यह प्रश्न कर देंगे तो भी आपको दस नंबर मिलेंगे। तो इस प्रकार से दस प्रश्न आपको मिलेंगे यहाँ पर, लेकिन उनमें से करने कितने होंगे, केवल और केवल आपको पाँच ही करने होंगे, क्योंकि अथवा करके इसी प्रकार से हर प्रश्न में मिलेगा। दूसरा देखते हैं, अरस्तु के दासता संबंधी विचारों का वर्णन कीजिए अथवा मेरे प्यारे दोस्तों एक्विनास के राजनीतिक विचारों की विवेचना कीजिए। ओके, तो आप दोनों को करेंगे, चाहे मतलब एक को कर देंगे तो भी अरस्तु के दासता संबंधी विचार लिख दीजिए, चाहे आप एक्विनास के राजनीतिक विचार को लिख दीजिए, नंबर आपको सेम ही मिलेगा। आगे बढ़ते हैं और भी प्रश्नों को हम समझने का प्रयास करते हैं मेरे प्यारे दोस्तों। चलें आगे बढ़ते हैं। अगला देखते हैं आपका है चौथा नंबर प्रश्न। चौथा नंबर प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों कि राजनीतिक सिद्धांत को बोंदा, बोंदा एक प्रकार से राजनीति शास्त्री हैं, तो राजनीतिक सिद्धांत को बोंदा के सर्वप्रमुख देन, मतलब कि बोंदा के सर्वप्रमुख देन उसका संप्रभुता का सिद्धांत है। तो बोंदा ने सबसे पहले बात की जा रही है कि बोंदा ने सबसे पहले संप्रभुता का सिद्धांत दिया था, सॉवरेनिटी का जो है थ्योरी दी थी, सॉवरेनिटी थ्योरी दी थी। यह राजनीतिक सिद्धांत को यह पहली देन है किसकी, बोंदा की, या सर्वप्रमुख देन है। तो यह इस कथन की आपको विवेचना करनी है। अगर यह कथन नहीं आपकी विवेचना कर पाते, दूसरा कथन यहाँ पे दिया है कि मैकियावेली प्रथम राजनीतिक चिंतक है। क्या मैकियावेली प्रथम राजनीतिक चिंतक है, इसकी आपको क्या करनी, विवेचना करनी है, यह कथन आप लिख सकते हैं। आगे देखते हैं अगला प्रश्न है मेरे प्यारे दोस्तों, पांचवा नंबर प्रश्न है, ध्यान रखेंगे बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि सामाजिक समझौता जो सिद्धांत है उसमें हॉब्स के क्या क्या योगदान है, उसी को आपका क्या करना है, मूल्यांकन करना है, ध्यान रखेंगे। अगर यह प्रश्न पता है तो लिखिए, नहीं तो अथवा करके दिया है कि बेंथम का जो उपयोगितावाद का सिद्धांत था, जो हमने बताया था कि जी एस मिल के सुखवाद से, मतलब बेंथम का जो उपयोगितावाद है इसका वर्णन आपको करना है। वैसे जे एस मिल का उपयोगितावाद का सिद्धांत है, लेकिन कहीं ना कहीं पे जो बेंथम का जो है उपयोगितावाद का सिद्धांत है या कहीं ना कहीं पे सुखवाद पर आधारित है, तो इसको सुखवाद भी कहा जाता है, लेकिन जो है इसको सुखवाद भी कहा जाता है, तो इसको सुखवाद उपयोगितावाद को कहा जाता है बेंथम वाले को। लेकिन जो जे एस मिल का है वह मिलता जुलता तो है बेंथम के सुखवाद से, लेकिन बाद में चलकर भिन्न जरूर हो जाता है।
तो उपयोगितावाद बेंथम का भी है और जे एस मिल का भी है। अगला प्रश्न देख सकते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न आपको दिया है छठवां नंबर कि जे एस मिल के स्वतंत्रता संबंधी जो विचार थे या सिद्धांत थे, स्वतंत्रता, स्वतंत्रता सिद्धांत का क्या करना है आपको, मूल्यांकन करना है किसका, जे एस मिल का। अगर यह प्रश्न पता तो लिखिए, नहीं अथवा करके दिया है स्पेंसर यानी हर्बर्ट स्पेंसर का जो विकासवादी सिद्धांत है उसके बारे में आपको आलोचनात्मक व्याख्या करनी है उसकी, ठीक, ध्यान रखेंगे उसके डिसएडवांटेज क्या क्या है और साथ ही साथ एडवांटेज भी इस यहाँ पर बताने पड़ेंगे, 200 शब्दों में लिखना होता है। आगे बढ़ते हैं, खंडसाल और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर बढ़ते हैं जिनको आपको 500 शब्दों में करना होगा मेरे प्यारे दोस्तों, और केवल और केवल दो ही प्रश्नों को यहाँ पर करना है। यहाँ पर देखिए मेरे प्यारे दोस्तों, सतवां नंबर प्रश्न है कि प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की क्या करनी है आपको, आलोचनात्मक व्याख्या करनी है या फिर विवेचना करनी है, आलोचना करनी है प्लेटो के शिक्षा सिद्धांत की। दूसरा है मेरे प्यारे दोस्तों आठवां नंबर की राज्य व्यक्ति का पूर्वगामी है क्या, राज्य व्यक्ति का क्या है, पूर्वगामी है, मतलब व्यक्तियों के बाद में राज्य आया कहीं ना कहीं पे। इस कथन की क्या करनी है आपको, संदर्भ में अरस्तु के राज्य सिद्धांत की क्या करनी है आपको, टिप्पणी करनी है। तो राज्य जो है व्यक्ति का क्या है, पूर्वगामी है, राज्य व्यक्ति का क्या है, पूर्वगामी है। तो राज्य जो है व्यक्तियों से पहले, इस कथन का इसे उल्टा हमने बता दिया आपको। तो राज्य जो है यह व्यक्ति का क्या है, पूर्वगामी है, मतलब कि पहले से ही राज्य है, बाद में व्यक्तियों की उत्पत्ति हुई, या फिर किसी ने माना कि व्यक्ति पहले आया राज्य बाद में है, तो लोगों में मतभेद है। यहाँ पर आपको यह कथन जो है कि जो है राज्य व्यक्ति का क्या है, पूर्वगामी है, इस कथन की आपको संदर्भ में जो अरस्तु का विचार था इसके अरस्तु के विचार पर आपको संक्षिप्त टिप्पणी करनी है 500 शब्दों में। अगला प्रश्न देखते हैं मेरे प्यारे दोस्तों, अगला प्रश्न है सामयिक समझौता सिद्धांत को जॉन लॉक के योगदान जो थे इसमें सामयिक समझौते में, इसको आपको बता देना है। दसवां है कि हीगल का जो द्वंद्वात्मक पद्धति है इसकी आपको क्या करनी, विवेचना करनी है। अगला है ग्यारह नंबर की कार्ल मार्क्स के इतिहास की आर्थिक जो है व्याख्या के सिद्धांत की जो है व्याख्या करिए, आर्थिक व्याख्या का जो सिद्धांत है उसी की आपको व्याख्या करनी है, किसका, कार्ल मार्क्स का है। ये सारे के सारे प्रश्नों से संबंधित आपको वीडियो मिल जाएगी, lecture one, lecture two, lecture three, lecture four, lecture five के माध्यम से आपको मिल जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों। सिलेबस भी आपका अपलोड है और साथ ही साथ मेरे प्यारे दोस्तों जो है सिलेबस के साथ ही मॉडल पेपर भी अपलोड है। और यह मेरे प्यारे दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पहला सीरीज आपके सामने प्रस्तुत हो चुकी है। इसी प्रकार से दूसरा आएगी आपको, और किस सब्जेक्ट पर चाहिए आप कमेंट बॉक्स में नीचे हमको बता देंगे, उस सब्जेक्ट की आपको वीडियो मिलती रहेगी। यहाँ पर इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की ध्यान रखेंगे। चलिए फिर मिलते हैं मेरे प्यारे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग आसानी से पढ़ते रहिएगा, इन सभी प्रश्नों को सॉल्व करने का प्रयास करेंगे, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास शेयर करेंगे, वीडियो को लाइक करेंगे। चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा, क्योंकि इन सभी प्रश्नों के अगर उत्तर आपको देखना है तो हमारे चैनल पर बड़े ही आसानी से आप देख सकते हैं और सारे के सारे प्रश्नों का एक तर्क संगत, संगत एवं एक प्रकार से जो है मोस्ट वैल्यूएबल उत्तर पा सकते हैं। ओके, ध्यान रखेंगे। तो चलिए मेरे प्यारे दोस्तों फिर मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।